Hello friends, Vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग गुप्त साम्राज्य, gupta Dynasty से संबंधित जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसके एमसीक्यू क्वेश्चंस आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। और पिछली वीडियो में हम लोग मौर्य साम्राज्य से संबंधित जो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न थे उनको हम लोगों ने डिस्कस किया था। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आज की वीडियो में रखे गए हैं। और वीडियो पूरी देखने के बाद आप लोगों के अगर कोई सुझाव हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर कुछ भी आपको पूछना हो वो भी, ठीक है। और कोई भी क्वेश्चन पर डाउट हो वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? घटोत्कच गुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या श्रीगुप्त? इसका राइट आंसर है option D, Srigupta. Next question है क्वेश्चन नंबर टू, गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल विज्ञानी और गणितज्ञ था? भानुगुप्त, बाणभट्ट, आर्यभट्ट और कालिदास। ठीक है, दोनों चीजें जो मतलब, ठीक है कि खगोल विज्ञानी भी हो और गणितज्ञ। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, आर्यभट्ट। इसका मतलब एक क्वेश्चन इस तरीके से भी बन सकता है कि आर्यभट्ट किसके समकालीन थे, किस वंश के, तो वो gupta Dynasty के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, गुप्त शासकों की दरबारी या सरकारी भाषा कौन सी थी? पाली, संस्कृत, प्राकृत या हिंदी? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, संस्कृत। ठीक है, गुप्त शासकों की दरबारी भाषा क्या थी? Sanskrit. Next question, question number four, इतिहासकार वी ए स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहकर पुकारा था? स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या समुद्रगुप्त? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी, ठीक है, समुद्रगुप्त। इस तरीके से भी क्वेश्चन आता आ सकता है कि समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था, तो वी ए स्मिथ ने कहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय या रामगुप्त? इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, चंद्रगुप्त प्रथम, महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त शासक। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक अजंता की गुफाओं में किया गया चित्रांकन है। गुप्त काल के चित्रांकन का दूसरा अवशिष्ट उदाहरण किस स्थान पर उपलब्ध है? बाघ गुफाएं, एलोरा गुफाएं, लोमेश ऋषि गुफा या नासिक गुफाएं? ठीक है, क्वेश्चन उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, बाघ गुफाएं। ठीक है, तो पहला तो प्राचीन काल में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के दो उदाहरण हैं। ठीक है, दो उदाहरण हैं, उनमें से इनमें कहा गया कि पहला है अजंता की गुफा, तो दूसरी पूछी गई थी तो दूसरी है बाघ गुफाएं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ गुफाएं कहाँ हैं, ये भी एक क्वेश्चन बनता है, तो वो है मध्य प्रदेश में। ठीक है, मध्य प्रदेश में। Next question, question number seven, गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के कहलाते थे? रूपक, कर्षापण, दीनार या नग?
ठीक है, और इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, रूपक। रूपक चांदी के सिक्के क्या कहलाते थे? रूपक। और सोने के सिक्के जो थे वो कहलाते थे दीनार। ठीक है, दीनार ये ये है सोने के सिक्के। Next question, question number eight, गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार निम्नलिखित में से किस एक बंदरगाह से संचालित होता था? ताम्रलिप्ति, भड़ौच, कल्याण या क्राम्बे, काम्ब्रे। ठीक है, ठीक है, ये सारे बंदरगाह गुप्तकालीन हैं, लेकिन पूछा गया उत्तर भारतीय व्यापार। ठीक है, इस पे ध्यान दीजिएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, ताम्रलिप्ति से। Next question, question number nine, किस गुप्त शासक को नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है? कुमारगुप्त प्रथम, स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, कुमारगुप्त प्रथम। इनको नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक माना जाता है। Next question, question number ten, Gupta वंश के निम्नलिखित शासकों को क्रम से लगाइए। चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त और स्कंदगुप्त। इनको लगाइए, ऑप्शंस आपके सामने हैं। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी। ठीक है, सबसे पहले चंद्रगुप्त प्रथम, उसके बाद समुद्रगुप्त, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय मतलब विक्रमादित्य, और उसके बाद कुमारगुप्त और लास्ट में स्कंदगुप्त। ठीक है, लाइन से ही लगे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई थी, कब हुई थी? मौर्य काल में, कुषाण काल में, गुप्त काल में, हर्षवर्धन के काल में। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया क्वेश्चन। यहाँ पर अब पूछा है गुप्त काल से है तो आंसर तो गुप्त काल ही होगा। यहाँ पे क्वेश्चन इस तरीके से मुझे बनाना, बनाना था कि गुप्त काल में किस, कौन सी प्रथा आरंभ हुई है, उसमें ऑप्शन रख देने थे। ठीक है, तो गुप्त काल में कौन सी प्रथा आरंभ हुई है? बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई थी, और इसी काल में सती प्रथा का आरंभ माना जाता है। ठीक है, सती प्रथा का भी आरंभ गुप्त काल में ही माना जाता है। Next question, question number twelve, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा? मालविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम या जानकी हरण। ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी, जानकी हरण। ये लिखा है कुमार दास ने, कुमार दास ने। ठीक है, कुमार दास ने जानकी हरण लिखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन उसके किस अभिलेख में उपलब्ध है? एरण अभिलेख में, गया के अभिलेख में, नालंदा के अभिलेख में या प्रयाग अभिलेख में? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, प्रयाग अभिलेख में समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए थे? गुप्त वंश, पाल वंश, राष्ट्रकूट या प्रतिहार?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, गुप्त वंश। ठीक है, इसको याद रखिएगा कि गुप्त वंश ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुप्त युग में भू राजस्व की दर थी। भू राजस्व की दर क्या थी? उपज का चौथा भाग, उपज का छठा भाग, उपज का आठवां भाग या उपज का आठवां आधा भाग। इसका जो राइट आंसर है उपज का छठा भाग। ठीक है, छठा भाग। जैसे अगर कोई चीज़, जैसे मान लीजिए साठ, कोई मतलब एक मात्रा मान लीजिए साठ रुपए की या साठ रुपए आपके पास है, तो इसका छठा भाग आपको देना, तो छः से भाग दे दीजिए, मतलब एक बटे छः। ठीक है, तो दस आपको रुपए उनको दे देना होंगे। इस तरीके का सिस्टम था। ठीक है, एक बटे छठा भाग इसको छठवां भाग यहाँ पर देना होता था गुप्त युग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा? बाणभट्ट, चंद बरदाई, हरिषेण या कालिदास? इसका जो राइट आंसर है option D, Kalidas. Next question, question number seventeen, गुप्तकालीन शासन प्रणाली किस प्रकार की थी? राजतंत्रात्मक, लोकतंत्रात्मक, गणतंत्रात्मक या इनमें से कोई नहीं? तो गुप्तकालीन जो शासन प्रणाली थी वो राजतंत्रात्मक थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, धन्वंतरी थे, क्या थे? देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के प्रसिद्ध सेनानायक, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार के नवरत्न में से एक जो कि प्रसिद्ध चिकित्सक थे, हर्षवर्धन के समय के प्रसिद्ध नाटककार या अशोक के दरबार में संगीतज्ञ। ठीक है, तो अठारहवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार के नवरत्न में से एक जो कि प्रसिद्ध चिकित्सक थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी हो सकता है, चंद्रगुप्त द्वितीय भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कहा जाता है मौर्य काल को, राजपूत काल को, चोल काल को या गुप्त काल को? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, गुप्त काल को भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त प्रथम, अशोक, हर्षवर्धन या चंद्रगुप्त द्वितीय? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर कह लें चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। ठीक है, next question, question number twenty one, Gupta वंश का वह राजा जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका, कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या चंद्रगुप्त प्रथम? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, स्कंदगुप्त ने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता चित्रकारी की विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जैन धर्म से, बौद्ध धर्म से, वैष्णव मत से या शैव मत से? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी, बौद्ध मत से। ठीक, बौद्ध धर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला गुप्त शासक जिसने सिक्के जारी किए थे, श्रीगुप्त, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम या चंद्रगुप्त द्वितीय?
ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है 23 का वो है ऑप्शन सी, चंद्रगुप्त प्रथम। ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम ने सिक्के जारी किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किस गुप्त शासक द्वारा किया गया था? स्कंदगुप्त द्वारा, चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा, समुद्रगुप्त द्वारा या कुमारगुप्त द्वारा? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, स्कंदगुप्त द्वारा। गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन जो झील है उसका पुनरुद्धार किया था स्कंदगुप्त ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयाग प्रशस्ति के लेखक हर्षेण किस शासक के दरबारी कवि थे? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, स्कंदगुप्त या चंद्रगुप्त द्वितीय? इसका जो राइट आंसर है वो है आपका option A, Samudragupta. Next question है, कालिदास द्वारा रचित मालविकाग्निमित्रम नाटक का नायक था। नायक कौन था? अग्निमित्र, वसुमित्र, पुष्यमित्र या नागभट्ट? तो इसका तो आंसर क्वेश्चन में ही है, ठीक है, ऑप्शन ए अग्निमित्र। देखिए अग्निमित्र आखिरी में है और जो नायिका होगी वो है मालविका। ठीक है, मालविका नायिका का नाम था और अग्निमित्र किसका नाम? नायक का। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त ने विक्रमादित्य की उपाधि कब धारण की थी? चांदी के सिक्के जारी करने पर, गुप्त सिंहासन पर बैठने पर, शकों का उन्मूलन करने पर या उपयुक्त सभी? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, शकों का उन्मूलन करने पर। यहाँ पर चंद्रगुप्त द्वितीय होना चाहिए। चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि कब धारण की थी? शकों का उन्मूलन करने पर। Next question, question number 28, Gupta Samvat कब से प्रारंभ होता है? 600 ईस्वी, छः तीन सौ उन्नीस ईस्वी, अट्ठावन ईसा पूर्व या चौंसठ ईसा पूर्व? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, 319 ईस्वी। Next question, question number 29, सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए? कुषाण काल, मौर्य काल, गुप्त काल या शुंग काल? सोने के जो सबसे ज़्यादा सिक्के हैं किस काल में किए गए? तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, गुप्त काल में। गुप्त काल में सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, अजंता तथा एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात या राजस्थान? ये आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, महाराष्ट्र। ठीक है, तो उम्मीद है कि सारे क्वेश्चन आप लोगों ने सही से इसको समझ लिया होगा। कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है, और कोई सजेशन हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।